हेलो नमस्कार जैंद इन्फोर्समेंट कांस्टेबल अथात प्रवर्तन सिपाई के लिए एक बुरी खबर लेकर आया हूं मैं नहीं लेकर आया हूं क्योंकि आयोग नहीं बुरी खबर दे दिया है तो इसे मैं क्या कर सकता हूं पता नहीं यह कैसी सरकार है यह कैसा आयोग है किस प्रकार का यह सिस्टम चल रहा है कुछ नहीं पता चल रहा है इन्हों लोगों इन लोगों ने दिल की धड़कन रोक दी है अब पता नहीं क्या होगा आगे क्या होगा इतने मेहनत से हम लोगों ने महीना से डिड़ महीना से हम लोग त्यारी कर रहे हैं सुबह 11 बज़े हम लोग बढ़ियां से पढ़ते हैं साम को 10 बज़े से प्रेक्टिस करते हैं 10 बज़े से साड़े 11 बज़े प्रेक्टिस करते हैं 10 गंटा इतना मेहनत करने के बाद हम लोग और आग अब पता चला किन्हों ने भरती को रद्य कर दिया भरती केंसिल हो गई अ तो अभ्यार्थी पहले से साट लिश्टेड है उनकी लिए एक रहात भरी खबर यह है कि उनको बाहर नहीं किया जाएगा लेकिन क्या इतना ही काफी है क्या इतना ही काफी है नए भरती इसी भरती को 2023 के पेट वालों को भी इसमें सामिल कर दिया गया है और 22 के पेट वाले सा क्यारी कर रहे हैं और एक जटके में इस भरती को आपने केंसिल कर दिया और बोल रहे हैं कि आपको बाहर नहीं किया जाएगा क्या इतना ही काफी है अब हम लोग इस बात से रूकने वाले नहीं है और इन्होंने देखिए आगे देखिए इसके बारे मताते हैं इससे पहले आगे बढ़ने से पहले पहले शेयर कीजिए ताकि सब को पता चले सब को जोड़ पाए और हम लोग सभी टीचर्स और सभी स्टूड़न्स मिलकर एक बड़ी करांती करेंगे हम लोग अब थामने वाले हैं नहीं इतना हम लोग बारबरदास्ट नहीं कर सकते आयोका और सरकार की आगे देखते हैं देखिए क्या हुआ अब देखिए उत्तर प्रतिस सर्वनेट्स सर्विस सेलेक्शन कमिशन इसके बारे मैं पहले आपको बता दू आपको याद दिला दू कि चार एक्जाम दो हजार तेस्ट जो नेटिफिकेशन है विग्यापन संख्या है मैं उसी के बारे में बात कर रहे हैं जिसके लिए अप्लिकेशन बगिन साथ साथ दो हजार तेस से अव लाजड़ देट 28 007 2030 को हुई थी फी पेमेंट करने की लाजड़ देट 28 007 2030 थी और परेक्शन का लाजड़ देट 48 00930 था स्लेबस एवाइलेबूल कराया गया था 12-10-2023 को और इजल्विटी डिजल्ट एवाइलेबूल हुआ था 6-2-2024 को यानि कि 6 फरवरी को शार्ट लिस्ट कर दिया गया था और जो शार्ट लिस्ट हुए थे उसके बाद से हम लोगों ने 20-22 फरवरी से अपना बैचे स्टार् भी बैच चलता है 11 बच चलता है और सामको 10 बजे से सब्सक्राइब चलती है आप लोग खुब जानते हैं अच्छी तरह जानते हैं हम लोग करते हैं सभी लोग मिलकर करते हैं लेकिन अब इन लोगों का मानसिक्ता बदल गई है अभी लोग जिसके लिए अप्लिकेशन फी इसके लिए हैं याट के बीडर कभी बार बार पूचकर रहे थे हमने सब को बताया था कि जब एग्जाम डिट आजाएगा डिकलेर हो जाएगा घ्जाम घोहसित हो जाएगा उसी दिन से पैमेंट के लिंक हो जाएगा और एक्जाम डेट के दो- conjpart дол पहले तक पैमेंट थी 2022 के पेट पर जो 10 प्लस्टी इंटरमीडियर एक जाम इनकी इसलिविल्टी थी अब इसके हाइट जो है कि बात करें तो 116 cm स्ट के लिए 166 cm फीमेल में 152 cm रों स्ट के लिए 147 cm चेस्ट मेल के लिए के लागू होता है स्ट के लिए 17-22 cm रुनिंग भी इसमें थी मेल के 4.8 km 27 में और फीमेल के लिए 2.4 km 16 में तो इस प्रकार की पोष्ट थी अब इन लोगों ने बैड नूज दे दिया आयोग ने बहुत बड़ी ख़बर दे दिया अभी इसके बारे में बात करते हैं वीडियो का पहले शेयर कर दे लाइक कर दे देखिए यह आयोग का अफिसियल बेव साइट है अफिसियल बेव सा के लिए उनहें लगता है कि बच्चे और टीचर्स वेव कुप हैं इंगलिस नहीं पड़ पाते हैं अरे को लोग Him इंगलिस पढ़ पाते हैं सहम लिख हुटी Milk पढ़ना हैए इसको प्रस में बेवस कर देना हम सभी टीचर और सभी स्चुडेंट तूढ कर चेंद Share नहीं इस नोटिफिकेशन जारी कर दिए हम लोग मानने वाले हैं नहीं और इस पर नुटिफिकेशन गौव लोग मानते नहीं है मानते नहीं कि आपका नोटिफिकेशन है नहीं मानेगे बिल्कुल नहीं मानेगे जो खर लेजिए happy April पूल्ड यह बुरा ना वानियेगा अप्रिल फूल्ड यह वीडियो को लाइक कर दिजीएगा अगर नहीं कियों तो फिडियो को से रिखिजीगा बहुत बहुत धन्यवाद